महाकाल की नगरी उज्जैन में महाकाल jyotirling के अलावा 84 महादेव भी स्थापित हैं, जिनका अपना अपना अलग महत्व है। इन 84 महादेवों के दर्शन करना बेहद लाभकारी होता है। आइए जानते हैं इन 84 महादेव के महत्व एवं इनके इतिहास के बारे में। उज्जैन के मंगलनाथ और सिद्धनाथ के मध्य स्थित अंगारेश्वर महादेव 84 महादेवों में 43वें नंबर के महादेव हैं। स्कंद पुराण के अनुसार प्राचीन समय में आदि कल्प में शिवजी के लाल रंग का भयंकर अंगार के समान पुत्र उत्पन्न हुआ। उसे भूमिपुत्र या अंगारक कहते हैं। उसको पृथ्वी पर रखने के साथ ही वह सबको खाने लगा। इससे चराचर देव असुर आदि कांप उठे। तब देवता बृहस्पति को आगे करके ब्रह्मलोक गए। ब्रह्मा से इस विपदा का वर्णन किया। ब्रह्मा जी उन्हें लेकर शिवजी के पास गए। शिवजी के पूछने पर उन्होंने अंगारक की करतूत बतलाई। तब शिवजी ने अंगारक को बुलाया और कहा, तुम्हें संसार के मंगल के लिए मैंने उत्पन्न किया है, तुम यह उत्पात छोड़ दो। तब अंगारक ने कहा, मुझे कोई स्थान दो और मेरे भोजन का प्रबंध करो। इस पर शिवजी ने कहा, मैं तुम्हें महाकाल वन में गंगेश्वर के पूर्व में पीलिया खाल और शिप्रा के संगम के पास स्थान देता हूँ। शिवजी ने अंगारक से कहा, तुम गंगेश्वर में स्थित मेरे लिंग की पूजा करो, इससे ग्रहों में तुम्हारा तीसरा स्थान होगा। तुम्हारी चतुर्थी और मंगलवार को पूजा होगी। अंगारेश्वर की पूजा से संसार में कष्ट निवारण होता है। जब अमावस्या को मंगलवार हो तब खगरता शिप्रा के संगम में स्नान कर अंगारेश्वर के दर्शन करने से वाराणसी, प्रयाग, कुरुक्षेत्र, गया और पुष्कर में स्नान करने से भी अधिक पुण्य मिलता है। 84 महादेवों के महत्व को जानने के लिए और उनके साक्षात दर्शन के लिए हमारे YouTube channel को आज ही सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें ताकि बाकी लोग भी इसके महत्व और इनकी महत्ता के बारे में जान सकें। ओम नमः शिवाय।